Hello students, welcome to definitesuccesspathshala. इस पाठशाला में मैं रूपाली वर्मा आपको पढ़ाती हूँ हिंदी। तो अभी मैं पढ़ा रही हूँ क्लास नाइन्थ को, तो ध्यान रखिएगा क्लास नाइन्थ, आप अभी अभी पास आउट होकर क्लास नाइन्थ में आए हैं तो कुछ चीज़ें आपके लिए बदली हैं, इसीलिए मैं हर एक वीडियो में आपको वो सारी चीज़ें क्लियर करते हुए चल रही हूँ। अब बदलाव क्या हुआ है, आपके पास हिंदी की दो बुक्स आई हैं जो व्याकरण बिल्कुल अलग है, लेखन अलग है। तो उन दोनों की तो बुक नहीं है व्याकरण और लेखन की, लेकिन हिंदी की आपकी दो बुक हैं, क्षितिज और कृतिका। अब आप बोलोगे कि मैम मेरे पास तो ये बुक नहीं है, तो अगर आपके पास क्षितिज भाग एक और कृतिका एक भाग एक नहीं है तो इसका मतलब है कि आप कोर्स बी पढ़ रहे हैं। अब इसको भी मैं बता देती हूँ, आप नाइन्थ में दो कोर्स पढ़ सकते हैं, या तो Course A या तो कोर्स बी। अब इसमें आपके पास चूज करने का ऑप्शन नहीं होता कि आप अपने आप डिसाइड करो, ये आपके स्कूल के द्वारा ही आपको दिया जाता है। अब ये आपका स्कूल अगर Course A पढ़ा रहा है तो आपके पास बुक होगी क्षितिज भाग एक और कृतिका भाग एक, और अगर आपके स्कूल द्वारा कोर्स बी पढ़ाया जा रहा है तो आपके पास होगी स्पर्श भाग एक और संचयन भाग एक। तो अभी मैंने शुरू कराया है Course A, तो कोर्स बी के स्टूडेंट बिल्कुल भी खफा नहीं हूँ, उनके लिए भी जल्द ही वीडियो लेकर आऊँगी मैं। तो Course A में हमारी पहली पुस्तक है क्षितिज भाग एक, जिसका हम पहला अध्याय कंप्लीट कर चुके हैं, दो बैलों की कथा। अच्छा, एक चीज़ और बता दूं कि ये पुस्तक हमारी गद्यखंड और काव्यखंड दो भागों में विभक्त है। अभी तक हम एट्थ में क्या पढ़ते आ रहे थे, कविता है, पाठ है, कहानियां हैं, सब एक साथ होता था। लेकिन अब क्या कर दिया गया है, काव्य और गद्य को अलग-अलग कर दिया गया। तो यानी कि गद्य में जितनी कहानियां हैं, यात्रा वृत्तांत है, निबंध है, ये सब एक साथ है। कविताएं, दोहे, चौपाइयां, छंद, ये सब अलग काव्यखंड में है। तो सबसे पहले हमारे पास आया है गद्यखंड, और गद्यखंड का प्रथम अध्याय था दो बैलों की कथा। दो बैलों की कथा में हमने डिटेल explanation, NCERT क्वेश्चंस और प्लस प्रैक्टिस पेपर ये कर लिया। उसके बाद हम सेकंड चैप्टर पे भी आ गए। सेकंड चैप्टर में हमने डिटेल explanation किया। सेकंड चैप्टर था ल्हासा की ओर, ये एक यात्रा वृत्तांत था, राहुल सातकायन द्वारा लिखा हुआ। इसका हमने डिटेल explanation, NCERT क्वेश्चंस कर लिए, और NCERT क्वेश्चंस के साथ ही मैंने आपको एक प्रैक्टिस पेपर दिया था जिसमें आपके पास सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव दोनों तरह के प्रश्न थे, और मैंने ये कहा था आपसे कि इसे आपको कंप्लीट करना है। आज मैं उसी प्रैक्टिस पेपर की आंसर शीट यानी कि सोल्यूशन लेकर आई हूँ। हर चैप्टर के साथ ज़रूर से ज़रूर ये काम करिए, आपकी काफ़ी चीज़ें इम्प्रूव होंगी, जिनमें आपकी राइटिंग स्पीड है, मिस्टेक्स हैं, आपकी क्या कहते हैं जो राइटिंग है वो है, प्लस हर एक चीज़ को आपको लिख कर करने से आपको हर चीज़ मेमोराइज जल्दी हो जाएंगी। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, आंसर फॉर्म करना, सारी चीज़ें आप अगर प्रैक्टिस पेपर लिख कर करोगे तो हो जाएंगी। तो आज हम कर रहे हैं ल्हासा की ओर का आपका प्रैक्टिस पेपर है जो कि हमारा नंबर टू है। फर्स्ट हमारा चैप्टर था नंबर वन, अब हमारा जो सेकंड चैप्टर है ये है नंबर टू। तो शुरू करते हैं आज का पेपर। तो प्रैक्टिस पेपर में आपको मैंने ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों ही तरह के प्रश्न दिए थे।
ऑब्जेक्टिव जो आपके कॉम्पिटिटिव बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, हैं वो मैंने आपको दिए थे और ऐसे ही मैंने आपको जो है सब्जेक्टिव में भी दिए थे। तो सबसे पहले हमारे पास आ रहा है एक गद्यांश और उस गद्यांश पे आधारित है पांच बहुविकल्पीय प्रश्न। तो पांच प्रश्न है तो एक नंबर का एक प्रश्न रहेगा हमारा, तो टोटल हो जाएंगे फाइव मार्क्स के। तो ध्यान रखिएगा, बहुत ध्यान से इसको मैंने आपको करने के लिए पहले भी बोला था, क्योंकि यात्रा वृत्तांत ये एक ऐसा चैप्टर है जिसमें कई जगहों के नाम हैं, बहुत सारे नंबर्स हैं, बहुत सारे लोगों के नाम भी हैं, तो वो सारी चीज़ें आपको याद रखनी पड़ेंगी। तो उन्हीं के हिसाब से, अब चूंकि गद्यांश है तो गद्यांश में हर एक चीज़ मेंशन रहती है, लेकिन तब भी आप इसको ध्यान से पढ़िएगा। चलिए शुरू करते हैं गद्यांश। अब हम तिडरी के विशाल मैदान में थे, जो पहाड़ों से घिरा टापू सा मालूम होता था। तो पहाड़ों से घिरा टापू का टापू का मतलब तो आप जानते हो ना, चारों तरफ समुद्र और बीच में एक थोड़ा सा लैंड हो, उसको हम टापू बोलते हैं। अब यहाँ पर पहाड़ों पर टापू का मतलब क्या हो गया, बीच में एक समतल एरिया है और चारों तरफ पहाड़ है, ठीक है ना, चारों तरफ पहाड़ है और बीच में थोड़ा सा एक समतल एरिया है, इसलिए इसे पहाड़ों से घिरा टापू कहा गया है। जिसमें दूर एक छोटी सी पहाड़ी मैदान के भीतर दिखाई पड़ती है। उसी पहाड़ी का नाम है तिडरी समाधि गिरी। नाम याद रखिएगा, तिडरी समाधि गिरी। आसपास के गांव में भी सुमति के कितने ही यजमान थे। अब कितने यजमान का मतलब आप जानते हैं ना, जैसे कि बौद्ध धर्म के अनुयायी थे सुमति, आप जानते हैं, उनके बौद्ध भिक्षु थे। तो सब जगह जाना और गंडे बांटना, गंडे होता है मंत्र लगी हुई पट्टियां होती हैं जो जाकर वो अपने जो भी मानने वाले हैं उनके यहाँ बांटना और उनके यहाँ से जो भी पैसा, अनाज, जो कुछ भी प्राप्त होता वो लेकर आते थे। तो यहाँ पर सुमति के कितने ही यजमान थे। कपड़े की पतली पतली चिड़ी पत्तियों में गंडे एक खत्म ही नहीं हो सकते थे, क्योंकि बोध गया से लाए कपड़े के खत्म हो जाने पर किसी कपड़े से बोध गया का गंडा बना लेते थे। तो बोध गया आप सभी को पता है बौद्धों के लिए बहुत ही, जहाँ पर भगवान बुद्ध को जो है ज्ञान प्राप्त हुआ था, तो उस वहाँ का बहुत ही ज़्यादा मान्यता है। वहाँ से लाए कपड़े के पट्टियाँ चिरी जाती हैं, उस पर मंत्र लिखे होते हैं, उन्हीं को गंडे बोलते हैं। वह अपने यजमानों के पास जाना चाहते थे। जब तिडरी समाधिगिरी पहुँचे तो वहाँ कहाँ जाना चाहते थे राहुल सांकृत्यायन जी के, के जो गाइड थे सुमति, वो अपने यजमानों के यहाँ जाना चाहते थे। मैंने सोचा यह तो हफ्ता भर उधर ही लगा देंगे। मैंने उन्हें कहा कि जिस गांव में ठहरना हो उसमें भले ही गंडे बांट दो, मगर आसपास के गांवों में मत जाओ। इसके लिए मैं तुम्हें लिहासा पहुंचकर रुपए दे दूंगा। तो अब क्या हुआ, जो अब वो बौद्ध भिक्षु सोच रहे हैं कि जब हम इनको गाइड कर ही रहे हैं, बहुत जगह जगह जा रहे हैं, तो रास्ते में उनके जितने यजमान पड़ रहे हैं सबके यहाँ गंडे बांट दे, तो एक पंथ दो काज हो जाएगा। क्योंकि भाई हम गंडे बांटने जाएंगे तो वो लोग भिक्षा में कुछ ना कुछ देंगे, तो इससे उनका फ़ायदा होगा।
तो जब इन्होंने लेखक से परमिशन मांगी कि नहीं हम जाना चाहते हैं गंडे बांटने के लिए अपने यजमानों के यहाँ, तो उन्होंने मना कर दिया कि जिस गांव में हम ठहर रहे हैं यहाँ पे आपके जितने यजमान हैं आप यहाँ भले गंडे बांट लो, लेकिन आसपास के गाँवों में नहीं जाओ। क्यों नहीं जाओ? कारण ये था, देखिए मैं ये कारण इसलिए बता रही हूँ क्योंकि इस पे क्वेश्चन बनेगा कि उन्हें आसपास के गाँवों में क्यों नहीं जाने दिया, क्योंकि अगर वो आसपास के गाँवों में गंडे बांटने के लिए जाते तो उसके लिए उन्हें हफ्ते भर से ऊपर का समय लग जाता और इससे उनकी यात्रा जो है डिले हो जाती, क्योंकि वो ल्हासा की ओर जा रहे थे तो इससे उनकी यात्रा डिले हो जाती। अब इसी कहानी में आगा आगे था जब वो उनको गंडे बांटने की परमिशन दे देते हैं कि चले जाओ, अभी नहीं दिया तिडिरी में, लेकिन आगे चल के वो चले दे देते हैं कि नहीं आप चले जाओ, तो वो जब आएगा तो वो भी मैं आपको समझाऊंगी, ठीक है। और उसके लिए उन्होंने बोला कि भाई तुम यजमान के यहाँ पैसों के लिए अनाज के लिए जाना चाहते हो तो जब हम लोग ल्हासा पहुँच जाएंगे तो हम तुम्हें एक्स्ट्रा पेमेंट दे देंगे जो भी पैसे होंगे। सुमति ने स्वीकार कर लिया। दूसरे दिन हमने भरिया ढूंढने की कोशिश की लेकिन कोई ना मिला। भरिया मतलब भार ढोने वाला। अब चूंकि वो यात्रा कर रहे थे, उनके पास सामान ज़्यादा था, तो वो चाहते थे कि कोई एक व्यक्ति ऐसा मिल जाए जो हमारा सामान लेकर चले। सवेरे ही चल दिए होते तो अच्छा था, लेकिन अब 10-11 बजे की तेज धूप में चलना पड़ रहा था। अब चूंकि जब ये तिडिरी समाधि गिरी पहुंचे थे तो उन्हें पहुंचने में ही देर हो गई थी वहाँ पे। फिर दूसरे दिन इनको उठने में देर हुई, जिसकी वजह से इनकी यात्रा जो है 10-11 बजे शुरू हुई। 10-11 बजे तक धूप बहुत तेज हो गई। अब आप ये बोलोगे कि ठंडी जगह थी तो धूप तेज हो गई तो क्या मतलब? देखिए ठंडी जगह थी, बहुत हाइट पे थी, तो वहाँ पे क्या था कि जैसे मान लीजिए अगर सूरज हमारे सामने है तो मुझे यहाँ बहुत तेज़ गर्मी लगेगी, लेकिन मेरे पीठ पीछे धूप नहीं पड़ रही तो यहाँ एकदम ठंड से जमेगा, ये कंडीशन होती है वहाँ पर। तो मतलब आपका जो भी एरिया धूप की तरफ आ रहा है वो जलने लगेगा, इतनी तेज़ आपको गर्मी लगेगी। लेकिन जहाँ पर भी आपकी धूप नहीं पड़ेगी, शरीर का वही हिस्सा ठंड से जमने लगेगा। तो ये हमारा गद्यांश था। अब इस पर पहला प्रश्न है, तिडरी कैसा दिखाई दे रहा था? आकाश जैसा, पहाड़ों से घिरे एक टापू जैसा, ऋषियों जैसा, उपरोक्त किसी तरह का नहीं। तो किस तरीके था? वो था पहाड़ों से घिरे टापू जैसा, है ना। मैंने आपको बताया था ना, चारों तरफ पहाड़ थे और बीच में एक समतल एरिया था, तो वो ऐसे लग रहा था ना चारों तरफ समुद्र होता है और बीच में टापू होता है, उसी तरह चारों तरफ पहाड़ था और बीच में एक समतल एरिया था, तो इससे लग रहा था पहाड़ों से घिरा एक टापू है। नेक्स्ट आते हैं, टिडरी समाधि गिरी किसे कहते हैं? अब ये टिडरी समाधि गिरी किसे कहते थे, ये आपका गद्यांश में आया। ऑप्शन देखिए, जब भी आपके पास बहुविकल्पीय प्रश्न आएंगे सारे ऑप्शंस पढ़ना। हम्म क्या है देखिए, तिडरी में मैदान के भीतर छोटी सी पहाड़ी को कहते हैं, पहाड़ी आकाश को कहते हैं, पहाड़ी मैदान को या पहाड़ी नाले को। तो किसे कहा जाता है? इसे कहते हैं तिडरी में मैदान के भीतर छोटी सी पहाड़ी को कहते हैं। ठीक है, मैदान देखो उसमें क्या बताया था, चारों तरफ पहाड़ है, बीच में एक समतल एरिया, तो वो है, और उस समतल एरिया में भी एक ऊंचा सा स्थान था।
ठीक है, जिसे पत्थरों से ऊंचा बनाया गया था क्योंकि वहां पर जो है ईश्वर होने की मान्यता थी, इस वजह से, ठीक है। तो वो इसीलिए उन्होंने तिडरी मैदान के भीतर छोटी सी पहाड़ी, जो मैदान था उसी में एक छोटी सी पहाड़ी, एक ऊंचा सा स्थान था, उसे तिडरी समाधिगिरी कहते थे। नेक्स्ट आते हैं, सुमति आसपास के गांवों में क्या बांट रहे थे? गंडा, मंत्र पढ़कर गांठ लगाया हुआ कपड़ा, बुद्ध का प्रसाद, मिठाई या आशीर्वाद। आप सभी को पता है क्या था वो? गंडा। मंत्र जो कपड़ा था ना बोध गया का, उसे मंत्र पढ़कर उसमें गांठ लगाकर वो सबको दिया करते थे यजमानों को। भरिया से क्या अभिप्राय है? पेशेवर भारवाहक, पैसा लेकर तौलने वाला, भारवाहकों का मुखिया, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो भरिया से तात्पर्य मैंने आपको बताया पेशेवर भारवाहक, जिनका काम ही होता है भार उठाकर चलना, क्योंकि जिस दिन उन्होंने यात्रा शुरू करी तो उन्होंने भरिया ढूंढा, यानी कि ऐसा कोई व्यक्ति मिल जाए जो बाहर भार ढोकर चले। आप अक्सर अगर पहाड़ी इलाकों इलाकों पे जाएंगे जहाँ तीर्थ स्थान हो ख़ास तौर से, तो उन जगहों पे ये भरिया मिलते हैं। आप लोग देखते होंगे बहुत सारे लोग जो है ना, आ, क्या कहते हैं, डलिया बांधते हैं, उसमें लोगों को बैठाल कर लेकर जाते हैं, पालकियाँ लेकर जाते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि सिर्फ लोगों का सामान लादे रहते हैं, तो उन्हीं को बोलते हैं भरिया, यानी कि पेशेवर भार वाहक। लेखक ने सुमति से क्या नहीं करने का आग्रह किया? अब लेखक ने सुमति से क्या चीज नहीं करने का आग्रह किया था? आसपास के गांवों में गंडा नहीं बांटने का, हमेशा साथ रहने का, लिखने का, ग्रंथों के अध्ययन करने का। तो यहाँ पर लेखक ने सुमति से क्या करने का आग्रह किया? वो था आसपास के गांवों में गंडा नहीं बांटने का, कि प्लीज़ आप जो है आसपास के गांवों में गंडे मत बांटिए, क्योंकि अगर आप जाओगे तो आपको हफ्ते भर का समय लगेगा, इस वजह से। हम्म? अब हम आ गए अपने दूसरे गद्यांश पे, ठीक है, जो सेकंड हमारा गद्यांश है हम उस पर आ चुके हैं। अब यहाँ पर क्या दिया गया सेकंड गद्यांश को ध्यान से देखिए। तिब्बत की ज़मीन बहुत अधिक छोटे बड़े जागीरदारों में बटी है। जागीरदार जानते हैं ना, जिनके पास ज़मीन होती है और खेती बाड़ी कराना और उनको क्या कहते हैं, उनकी देखभाल करना ज़मीनों की, ये सारा काम जिनके द्वारा होता है। ज़मीन उनकी नहीं होती है, लेकिन वो लोग इस पे काम करने का अधिकार रखते हैं। इन जागीरों का बहुत ज़्यादा हिस्सा मठों यानी विहारों के हाथ में है। अब तिब्बत को हमने बताया ना कि ज़मीनें हैं, लेकिन वो अधिकतर ज़मीनें किसके अधीन हैं? बौद्ध मठों के अधीन हैं। अपनी अपनी जागीरों में हर एक जागीरदार कुछ खेती खुद भी करता कराता है, जिसके लिए मजदूर बेगार में मिल जाते हैं। अब इसका मैं एक आपको बेसिक बता दूं, जैसे मैंने बताया कि तिब्बत में बहुत सारी ज़मीन है, आप जानते हो पहाड़ी एरिया है, तो बहुत सारी ज़मीन खेती लायक भी है। तो जो खेती लायक ज़मीन है, अब मठ जो है वो खुद उसकी देखभाल नहीं कर सकते। अब सारी ज़मीनें किसके अधीन है? मठों के अधीन है। मतलब समझ लीजिए नाइन नाइन्टी फाइव परसेंट जो ज़मीन है वो मठों के अधीन है। अब मठ क्या करते हैं, वो खुद नहीं करा सकते, तो वो जो जागीरदार होते हैं उनको खेती बाड़ी करने, देखभाल करने ज़मीन को उनको दे देते हैं। अब जागीरदार भी खुद खेती नहीं करते, वो उन पर खेती करवाते हैं, उसके लिए वो मजदूर मंगाते हैं, लेकिन मजदूर बेगार काम करते हैं। बेगार का काम क्या मतलब होता है कि आप काम तो करोगे मगर आपको इसके लिए कुछ भी पैसा या मेहनताना नहीं मिलेगा। अब ऐसा क्यों होता है, आप रीज़न देखिए, क्योंकि आप जिस क्षेत्र में रह रहे हैं वो क्षेत्र बौद्ध बौद्ध धर्म को मानने वाला है। अब ज़मीन अगर बौद्ध भिक्षुओं की है तो उस पर लोग स्वेच्छा से काम कर लेते हैं। यहाँ पर ज़बरदस्ती या क्या कहते हैं आपसे अपरा आपसे आपको मारपीट कर, आपका शोषण कर कर वहाँ पे काम नहीं कराया जा रहा। वहाँ के लोग अपने श्रद्धा अनुसार वहाँ उन ज़मीनों पे काम करते हैं, क्योंकि उनका ये मानना है कि अगर इन ज़मीनों पे हम काम करेंगे तो एक तरीके से हम बौद्ध धर्म की सेवा कर रहे हैं, इसलिए उसको बेगार कहा, क्योंकि उनको जो वो काम कर रहे हैं उसके लिए उनको कोई भी पैसा नहीं मिलता है। हुँ? खेती का इंतजाम देखने के लिए वहाँ कोई भे कोई भिक्षु भेजा जाता है जो जागीर के आदमियों के लिए राजा से कम नहीं होता। अब देखिए, बौद्ध भिक्षुओं ने अपनी ज़मीन जागीरदारों को दे दी कि आप यहाँ खेती कराओ, लेकिन उसके ऊपर भी अब जागीरदार कैसा काम कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, तो इसके लिए मठों से भिक्षु आते थे उन सब की निगरानी करने के लिए, और जो आते थे वो उनके लिए राजा से कम नहीं होते थे, वो लोग उनको बहुत पूजते थे। हम्म शेखर की खेती में मुखिया भिक्षु नम से बड़े भद्र पुरुष थे। अब शेखर विहार जब ये लोग पहुंचे थे तो वहाँ की जो खेती थी, वहाँ की खेती को देखने के लिए जो मुखिया नियुक्त किए गए थे वो थे नम से। वो बहुत ही भद्र यानी कि बहुत ही अच्छे संस्कारी जो व्यक्ति होते हैं उस तरीके के थे। वह बहुत प्रेम से मिले। हालांकि उस वक्त मेरा भेष ऐसा नहीं था कि उन्हें कुछ भी ख्याल करना चाहिए था। यहाँ एक अच्छा मंदिर है जिसमें कंजुर, ठीक है, अब यहाँ पर देखिए मैं आपको बता दूं, क्योंकि हमारे जो लेखक हैं वो एक भिखारी के रूप में ट्रैवल कर रहे थे, तो इन्होंने बोला कि वो मुझसे, मैं जिस भेष में था उसमें सभ्यता की ज़रूरत नहीं थी क्योंकि मैं एक भिखारी था, लेकिन तब भी उन्होंने मुझसे बहुत अच्छे से पेश आया। अब वहाँ पे एक बहुत अच्छा मंदिर बना है जिसमें कंजुर रखे, कंजुर का मतलब क्या होता है, बुद्ध वचन अनुवाद की हस्तलिखित 103 पोथियां रखी थी। मेरा आसन भी वहीं लगा। अब मतलब क्या होता है देखिए, जब हमारे भगवान बुद्ध जी जो हैं उनको ज्ञान प्राप्त हुआ तो उन्होंने वो सारा ज्ञान सब में बांटने का तय किया। अब वो लिखते नहीं थे, ठीक है, ये नहीं कि वो जो बोल रहे हैं वो लिखे, तो वो जो भी वचन देते थे तो उनके जितने भी शिष्य होते थे या अनुयायी होते थे उन सारी चीज़ों को वो लिख लेते थे। अब भगवान बुद्ध कब हुए, तब उनके अनुयायियों ने वो जो बुद्ध वचन लिखे, वो हाथ लिखी हुई पोथियाँ, हाथ लिखी हुई जो क्या कहते हैं, हस्त, हस्तलिपियाँ हैं, पहले तो पत्तों पे लिखी जाती थी, आप सभी को पता है। तो उस तरह की 103, ध्यान रखिए 103 पोथियाँ वहाँ रखी हैं, हाथ से लिखी हुई, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। मेरा आसन, अब हमारे तो लेखक, अब लेखक भी पढ़ना चाहते थे, तो इनका आसन वहीं का वहीं लग गया कि नहीं मैं इनको पढ़ूंगा, और वो पढ़ने में रम गए। वह बड़े मोटे कागज पर अच्छे अक्षरों में लिखी हुई थी, मतलब मोटे मोटे कागज थे और बहुत अच्छे अक्षर में लिखी थी। एक एक पोथी पंद्रह पंद्रह सेर से कम नहीं थी। पंद्रह सेर का मतलब आप जानते हैं, एक सेर मतलब फाइव के जी, एक सेर का मतलब क्या हुआ, पाँच किलो। हम्म तो पंद्रह सेर यानी कि एक पोथी इतनी वेटेड थी, यानी कि फिफ्टीन के जी, समझ में आया? तो ये हो गया सिक्सटी, सेवेंटी फाइव के जी के आसपास, पाँच सेर का मतलब यही हो गया। तो सुमति ने फिर आसपास अपने यजमानों के पास जाने के बारे में पूछा। मैं अब पुस्तकों के भीतर था, इसलिए मैंने उन्हें जाने के लिए कह दिया। अब जब शेखर विहार में जब ये पोथियों के पास थे, तभी सुमति इनके पास आए कि हम भी यहाँ आसपास के गांवों में अपने यजमानों के यहाँ जाके गंडे बांट आता हूँ। तो इस बार हमारे लेखक ने जाने के लिए कह दिया कि ठीक है जाइए। अब वो उन्होंने ऐसा क्यों कहा भाई कि पहले क्या था, उन्होंने मना किया कि हम नहीं जाने देंगे, लेकिन इस बार उन्होंने कहा जाइए। तो उन्होंने ऐसा क्यों कहा? क्योंकि अब वो वो 103 पोथियों को पढ़ना चाहते थे। अब पढ़ना चाहते तो टाइम लगता, टाइम लगता, तो उन्होंने कहा ठीक है अच्छा, सुमति जब तक गंडे बांट के आएगा तब तक मैं ये पोथियां पढ़ लूंगा, इसलिए उन्होंने सुमति को जाने के लिए कह दिया। अब मैं आ, क्या कहते क्या था, मैं पुस्तकों के भीतर था, अर्थात मैं वो हस्तलिखित लिपियां पढ़ने लगा था। <coughs> सॉरी, चलिए अब आ जाते हैं हम पहला, हमारा बहुविकल्पीय का पहला क्या है, तिब्बत में जागीरों का अधिकतर भाग किसके पास है? किसके पास अधिकतर है? सरकार के पास, मठों के पास, स्थानीय लोगों के पास या आदिवासियों के पास? तो आप सभी को बताया था ना, जागीरों का अधिकतर भाग किसके पास है, वो है मठों के पास है। हम्म तो मठ ही के पास ज्यादातर प्रॉपर्टी रहती। <coughs> सॉरी, खा आ जाते हैं। तिब्बत में खेती की व्यवस्था कौन देखता है? अब वो जो मठ, मठों की जो जमीनें हैं वो उनकी व्यवस्था किनके अंडर है, कौन देख रहा है उसको? मठ के भिक्षु, गांव का सरपंच, बच्चे एवं युवा या सरकारी अधिकारी। तो वो कौन निगरानी करता है? वो है भट के, मठ के भिक्षु। जागीरदार जो हैं वो तो खेती करा रहे हैं, लेकिन उसकी निगरानी किसके द्वारा की जा रही है? उसकी निगरानी की जा रही है वो जो मठ, मठ से जो भिक्षु आते हैं, जैसे नमसे आए थे, है ना, शेखर, शेखर विहार की खेती को देखने के लिए कौन आए थे? नमसे थे। तो वो नमसे वो पूरी खेती को देख रहे थे। तो बुद्ध के जो बौद्ध मठ के जो भिक्षु हैं वो उनकी निगरानी किया करते थे।
तीसरा है, पुस्तकों के भीतर होने से क्या अभिप्राय है, वर्णन कीजिए। अब इसका मतलब क्या है, पुस्तकों के भीतर होना, पुस्तक में कुछ होना, पुस्तक के अंदर होना, पुस्तक पढ़ने में रम जाना या पुस्तक पढ़ने से दूर रहना। तो क्या होगा, मैं पुस्तक के भीतर था, अर्थात अब मैं पुस्तकों की दुनिया के अंदर प्रवेश कर चुका था, अर्थात क्या था, पुस्तकें पढ़ने में रम गया था, मुझे अब मैं उसमें बिजी हो गया था। नेक्स्ट है, कंजुर से क्या अभिप्राय है, कंजुर क्या होता है। बुद्ध वचन का अनुवाद एक फल, एक जनजाति या एक मंदिर। तो यहाँ पर क्या है, बुद्ध वचन का अनुवाद, भगवान बुद्ध ने जो वचन दिए थे उन सभी को हस्तलिखित जो किया गया था उन्हीं को कंजुर कहा जाता है। बुद्ध वचन अनुवाद में हस्तलिखित पोथियां रखी हुई थी, ठीक है, उन्होंने क्या बोला, बुद्ध वचन के अनुवाद की हस्तलिखित पोथियां रखी हुई थी, कहाँ पर, घर में, मंदिर में, मुखिया के यहाँ या सरकारी संग्रहालय में। तो वो हस्तलिखित पोथियां कहाँ पर थी, वो हस्तलिखित पोथियां थी आपकी मंदिर में, जो वहां पर था, एक बहुत अच्छा मंदिर बना था, ये बताया गया था ना, तो उस मंदिर में रखी हुई थी। अब हम आ जाते हैं अपने लघुत्तरीय प्रश्नों पे। तो ध्यान रखिए आप सभी, आप लोग नाइन्थ में अब आए हो, अब जो है एग्जाम दोगे तो क्या होगा, एग्जाम में एक तो आपके पास इस तरीके से एमसीक्यूज आएंगे, ठीक है, दूसरा आपके पास क्षितिज बुक से जो भी क्वेश्चन आएंगे वो लघु उत्तरीय ही रहेंगे, ठीक है, और इन सभी की मार्किंग टू टू मार्क्स की रहेगी। इनमें कोई भी क्वेश्चन आपका थ्री मार्क्स का नहीं आएगा। थ्री मार्क्स वाले क्वेश्चन आपकी कृतिका बुक से आएंगे, ठीक है, कृतिका बुक्स के जो आपके चैप्टर्स हैं उसमें से आपके लॉन्ग क्वेश्चंस आएंगे जो थ्री मार्क्स के रहेंगे। तो क्षितिज बुक से आने वाला हर प्रश्न जो होगा वो टू मार्क्स का रहेगा और वो लघु उत्तरीय रहेगा, या तो बहुविकल्पीय रहेगा या वर्णात्मक रहेगा, और वर्णात्मक में भी आएगा तो ये सिर्फ टू मार्क्स का रहेगा। हम्म? चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। तिब्बत की तत्कालीन कानून व्यवस्था भारत की तुलना में लचर थी, कैसे? पाठ के आधार पर स्पष्ट कीजिए। अब क्या था देखिए, तिब्बत में तत्कालीन कानून व्यवस्था, अब ये तत्कालीन का मतलब क्या है कि जिस समय हमारे लेखक वहां पर गए थे उस समय की बात है, व्यवस्था भारत की तुलना में लचर थी। तो पूरे पाठ के आधार पर हमें ये लिखना है। तो देखिए क्या है, तिब्बत में भारत की अपेक्षा कानून व्यवस्था लचर अवस्था में थी क्योंकि वहां हथियार कानून नहीं था, पुलिस तथा खुफिया विभाग भी कमजोर था। तो अब वहां पर क्या था, किसी भी तरीके से का, जो हथियार रखने की जो व्यवस्था थी वो बहुत लचर व्यवस्था थी। अब क्यों था, देखिए तिब्बत का जो एरिया है वो बहुत ही सुनसान एरिया है।
ज़्यादा लोग रहते नहीं, बहुत दूर दूर बस्तियां हैं, तो एक बस्ती से दूसरी बस्ती तक जाने में काफ़ी सुनसान एरिया को क्रॉस करना पड़ता। अब उन सुनसान एरिया में बहुत ज़्यादा लुटेरे ये सब बैठ जाते हैं और क्या है, वो लोगों को लूटते हैं। अब लूटने में ये नहीं कि पहले लूट लो फिर नहीं दो तो मारो पीटो, कुछ नहीं। वो लोग क्या करते थे, जब लूटने आते थे तो सबसे पहले आदमी को मार देते थे, फिर उसके बाद देखते थे कि उसके पास सामान है या नहीं। तो वहाँ पर जो अब इन सभी लुटेरों से बचने के लिए वहाँ के लोग अपने पास हथियार रखते थे। तो जैसे आप गांव वगैरह में देखते हो ना कि लोग अपने साथ लाठी लेकर चलते हैं, उस तरीके से वहाँ पर लोग अपने साथ हथियार लेकर चलते थे, सिर्फ अपनी रक्षा के लिए। तो इस तरीके वहाँ पर हथियार रखने की कोई भी व्यवस्था नहीं थी, जबकि भारत में इसकी काफ़ी अच्छी व्यवस्था है। हुँ? निर्जन स्थान पर हुई घटनाओं पर पुलिस तथा खुफिया अधिकारी ध्यान नहीं देते थे। अब जो सुनसान इलाकों में जो भी अगर घटनाएं हो भी जाएं तो लोग अब इतनी दूर तक कहाँ, पहले तो पहली बात ये होता था कि मान लीजिए कि एक गांव से दूसरे गांव के बीच कहीं पर अगर लूटपाट हुई और लोगों को मार दिया गया, तो वहां पर लूटपाट हुई है, कोई मारा गया है, यही पता चलने में तीन चार दिन लग जाते थे। क्यों? क्योंकि भाई उस एरिया से जब कोई गुजरता था तब उनको पता चलता था कि हाँ यहाँ कोई व्यक्ति मारा गया है। बना तो भाई सुनसान एरिया है तो आसपास तो कोई रहता ही नहीं। तो जब मारा गया, अब ये मारा गया तो अब यहाँ जिस व्यक्ति ने देखा वो आसपास के गांवों में जाकर बताएगा कि मारा, फिर वहां के लोग आके देखेंगे, पुलिस को इन्फॉर्म करेंगे, पुलिस आएगी, तो इसी में जो है कम से कम छः से सात दिन बीत जाते थे। तो आप सबूत तो पहले ही नहीं है, क्योंकि जो लूट रहा है वो तो पहले आदमी को मारे दे रहा है, तो सबूत तो रहते ही नहीं थे। और दूसरा पुलिस भी इस बारे में कार्रवाई करने में इतना डिले हो जाता था क्योंकि उसके पास इंफॉर्मेशन बहुत देर से पहुंचती थी और इतनी दूरी होने की वजह से ये सारा काम होता था। हथियार कानून नहीं होने के कारण लगभग सभी के पास डंडे की तरह पिस्तौलें और बंदूक थी, अतः आम आदमी भी किसी तरह की हत्या या लूटपाट करते हुए डरता नहीं था, जबकि भारत में ऐसे खुले अपराध की आज़ादी कभी नहीं थी। अब भारत में हम कह रहे हैं, अब स्वतंत्रता के बाद हो या स्वतंत्रता के पहले हो, इस तरह की लूटपाट कभी नहीं होती थी कि आम आदमी भी राह चलते व्यक्ति को लूटने का प्रयत्न करता हो। तो इस तरीके से उन्होंने बताया कि भारत की जो वो क्या कहते हैं कानून व्यवस्था है उससे कहीं ज़्यादा लचर व्यवस्था कहाँ थी, तिब्बत में थी। क्योंकि तिब्बत में ये सारी चीज़ें लोग नहीं थे, व्यवस्था नहीं थी, आने जाने के रास्ते नहीं थे, इसलिए ये सारी चीज़ें होती थी ज़्यादातर। दूसरा प्रश्न है, पाठ के आधार पर तिब्बती भिक्षु नमसे का चरित्र चित्रण कीजिए। पाठ में वैसे उनको ये बताया गया कि वो बहुत एक भद्र पुरुष हैं, बहुत ही अच्छे से पेश आए, तो अब इन्हीं दो लाइनों के हिसाब से आपको उनका पूरा चरित्र चित्रण कर देना है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कैसे किया है हमने। नमसे तिब्बत के बौद्ध भिक्षु थे, वे जागीर में खेती की देखभाल करते थे, इसीलिए तो उनको आए थे शेखर में।
उन्हें समाज में अत्यंत सम्मानीय स्थान प्राप्त था। वो बहुत अच्छे और नम्र इंसान थे। अहंकार का उनमें नामो निशान नहीं था। वे भिखमंगे स्वरूप में भी लेखक से आत्मीयता से मिले और उन्हें सम्मान से अपने यहाँ स्थान दिया, जो यह सिद्ध करता है कि वे अत्यंत दयालु और आतिथ्य भाव से परिपूर्ण इंसान थे। तो उनके बिहेवियर के बारे में ज़्यादा चीज़ें कुछ बताई नहीं गई हैं, लेकिन जितनी चीज़ें बताई गई हैं मैं उन्हीं के आधार पर ये चीज़ें मैंने करी हैं कि उन आ, ये सीधे हो जाता है कि हमारे जो लेखक हैं वो एक भिखारी के रूप में कर रहे थे, लेकिन भिखारी के साथ भी वो बहुत ही सम्माननीय रूप में और अपने यहाँ उनको रुकने का प्रबंध भी कराया और उनके यहाँ जो पोथियाँ थी उन्हें पढ़ने को भी दी। तो इस तरीके से ये पता चलता है कि वो बहुत ही दयालु व्यक्ति थे और साथ ही साथ क्या था, वो आतिथ्य प्रेमी थे, अतिथि को ईश्वर मानते थे और उनकी सेवा करना भी अपना कर्तव्य मानते थे। तो इस तरीके से हमारे ये निमसे जी थे, बहुत ही भद्र, नम्र, दयालु, विनम्रशील व्यक्ति थे। सभी के साथ अब कहते कहते हैं ना कि जो भगवान के उपासक होते हैं वो सभी के साथ समान व्यवहार करते हैं। तो यहाँ पर देखिए वो तो अपने यजमानों के साथ अच्छा व्यवहार करते हैं, लेकिन हमारे जो क्या कहते हैं लेखक थे जो एक भिखारी के रूप में थे, उनका भी उन्होंने बहुत ही ज़्यादा सम्मान किया था। नेक्स्ट आते हैं प्रश्न संख्या तीन पे। ल्हासा की ओर पाठ के आधार पर सुमति का चरित्र चित्रण कीजिए। अब ये जो पाठ हम पढ़ रहा है हमने लिया, अब सुमति जो कि एक गाइड के रूप में हमारे लेखक के साथ थे, अब आपको बताना है उनके चरित्र के बारे में। तो उनके तो हमने ज़्यादातर बातें सुनी हैं, देखी हैं, तो उनका स्वभाव हम कैसे निकालेंगे। देखिए, सुमति लेखक के साथ साए की तरह रहा, चूंकि वो एक गाइड थे, हर जगह जाना, वहाँ की चीज़ों के बारे में जानकारी देना, साथ साथ चलना, क्योंकि उन रास्तों से हमारे लेखक जिनसे अनजान थे, सुमति अच्छी तरीके से परिचित थे, तो उन सभी की नॉलेज देना भी उनका काम था। उनके परिचित संपूर्ण मार्ग में पड़े गांवों में थे, यानी कि सुमति के जितने भी जानने वाले, या आप बोल लीजिए यजमान, तो रास्ते में जितने भी गांव पड़ रहे थे सब वे उनके यजमान थे। इससे स्पष्ट होता है कि सुमति अत्यंत धार्मिक प्रवृत्ति का हंसमुख एवं मिलनसार स्वभाव का व्यक्ति था। अब जब इतने सारे लोगों से उनका परिचय है तो यानी कि वो मिलनसार हैं, हंसमुख हैं, हम्म, और दूसरा धर्म को मानने वाले हैं, क्योंकि वो एक बौद्ध भिक्षु होने के नाते ये जो है सभी के यहाँ गंडे बांटने जाते थे, तो इस तरीके से धार्मिक व्यक्ति भी थे। इतने सारे लोगों से उनका अच्छा व्यवहार था तो मिलनसार थे, हंसमुख थे। हम्म? वह समय का पाबंद, बौद्ध धर्म के प्रति आस्थावान तथा आतिथ्य सत्कार से अत्यंत कुशल थे। अब ये समय का पाबंद कहाँ होता है? जब एक बीच में एक वाक्य आया था ना, जहाँ पर हमारे लेखक का घोड़ा भटक गया था, वो डेढ़ मील जो है वो गलत निकल गए थे, फिर उनको जो है डेस्टिनेशन तक पहुँचने में देर हो गई थी, जहाँ जहाँ पर हमारे सुमति उनका वेट कर रहे थे, जिसकी वजह से उन्हें कई बार चाय गर्म करनी पड़ी थी। तो जब ये देर से पहुँचे थे तो सुमति गुस्सा हो गए थे, तो उससे पता चलता था कि वो समय के पाबंद है। हम्म, अब भाई बौद्ध भिक्षु थे तो बौद्ध धर्म के अनुयायी तो वो थे ही थे, आस्थावान थे। और अतिथि सत्कार, अब चूंकि हमारे लेखक जो हैं वो तिब्बत में उस एरिया में अतिथि थे, तो वो उस आतिथ्य आतिथ्य प्रेम को पूरी तरीके से दर्शाते थे। परंतु गंडे के नाम पर साधारण गांठ लगे कपड़ों को यजमानों को देना और उसके बदले उनसे धन प्राप्त करना उनकी लालची प्रवृत्ति को उजागर करता है, क्योंकि हर जगह वो क्या था, अपने यजमानों के पास जाना चाहते थे। तो जो एक काम मिला था उसको छोड़कर वो साथ में एक काम और निपटा लेना चाहते थे, और खाली एक पतली पतले कपड़े की पट्टी की जगह धन लेना, तो ये उनकी लालची प्रवृत्ति को भी दर्शाता है। प्रश्न संख्या चार है, परित्यक्त चीनी किला कैसा था? परित्यक्त चीनी किला मतलब जानते हैं, तो मैंने पाठ समझाते समय आपको बताया था। जब चीन चीन वहां पर थी चीनी सेना, तो उन्होंने अपने रहने के लिए छोटे छोटे से किले टाइप के पढ़ाए बनाए थे। अब जब चीन की सेना वहां से गई तो उनके द्वारा वो किले त्याग दिए गए। तो त्यागे गए किलों को क्या कहा जाता है? परित्यक्त किला, ठीक है, क्योंकि उन किलों को त्यागा गया था इसलिए उन्हें परित्यज्य बोला जाता है। तो वो किस तरीके का था? तो देखिए क्या है, परित्यक्त चीनी किला भव्य तथा विशाल था, परंतु उस समय वे जीर्ण शीर्ण दशा में था। मतलब बहुत ज्यादा विशाल था, क्योंकि भाई देखिए सेना सेना का एक व्यक्ति एक किले में तो रहेगा नहीं, तो जाहिर सी बात है सेना की एक टुकड़ी रखने के लिए उस किले को बनाया गया होगा। अब अगर उस एक टुकड़ी को भी रखने के लिए बनाया जा रहा है तो पचास साठ तो हम मिनिमम मान के चलो कि एक टुकड़ी में पचास साठ सैनिक तो होंगे। अब पचास साठ सैनिकों के रहने के लिए अगर कोई किला बनाया जाएगा तो जाहिर सी बात है वो काफ़ी विशाल होगा, बहुत बड़ा होगा, है ना। तो उस तरीके का वो विशाल था। जीर्ण शीर्ण था क्योंकि अब उसको बहुत टाइम पहले छोड़ दिया गया था, उसकी देखभाल कोई नहीं कर रहा था, तो टूटा फूटा अवस्था में था। जैसे किसानों ने अपना बसेरा बना लिया था, किसानों के बसेरे की वजह से वह किला आबाद दिखाई दे रहा था। अब किसान वहां रहने लगे थे इसलिए थोड़ा सा वो अच्छा था। प्रश्न संख्या पांच है, लेखक की तिब्बत समय तिब्बत में क्या नहीं था? तो लेखक जब तिब्बत की यात्रा कर रहा था तो उस समय तिब्बत में क्या चीज नहीं थी? ठीक है, क्वेश्चन समझिए। देखिए, लेखक की तिब्बत यात्रा के समय वहां पर हथियार का कानून, जाति प्रथा, छुआछूत तथा पर्दा प्रथा नहीं थी। तो समझ में आया, जब वो तिब्बत की यात्रा कर रहे थे, अब चूंकि देखिए तिब्बत से आ, की यात्रा वो आ, क्या था, भारत से नहीं कर सकते थे, उन्हें नेपाल के रास्ते से जाना पड़ा था। तो ये कहाँ थे? भारत में थे। तो जिस समय ये भारत में थे तो उस समय यहाँ पर छुआछूत, पर्दा प्रथा, जाति प्रथा एकदम प्रगाढ़ पे थी। लेकिन जब ये यहाँ से तिब्बत गए तो उन्होंने ये सारी चीज़ें वहाँ पर देखी ही नहीं।
किसी तरह का जात पात नहीं था, छुआछूत नहीं था, भेदभाव, ऊंच नीच ऐसी कोई चीज़ नहीं थी वहाँ पे। तो ये चीज़ उन्हें वहाँ पर बड़ी अच्छी लगी थी। तो वही चीज़ उन्होंने बोला, लेखक की तिब्बत यात्रा के समय वहाँ पर हथियार का कानून, जाति पाति, छुआछूत तथा पर्दा प्रथा नहीं थी। वहाँ की सरकार खुफिया विभाग और पुलिस पर बहुत कम पैसे खर्च करती थी। तो वहाँ की सरकार क्या थी, क्योंकि जब सभी लो, लोग ही वहाँ के इतने अच्छे हैं तो खुफिया विभाग लगाने की ज़रूरत नहीं, कोई क्राइम नहीं हो रहा तो इतना पुलिस पर भी पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं। हाँ देखिए, वो एक अलग बात थी कि राह चलते लोगों को मार दिया जाता था तो वो सुनसान इलाकों में होता था, तो ये लूट वाली होती थी टेंडेंसी, लेकिन इसके अलावा किसी और तरीके का अपराध नहीं होता था। तो इसलिए पैसे जो हैं वो पुलिस की व्यवस्था पर भी इतने खर्च नहीं किए जाते थे। हथियार का कानून नहीं होने के कारण लोग लाठी की तरह पिस्तौल और बंदूक लेकर घूमा करते थे। बहुत निम्न श्रेणी के भिखमंगों को लोग चोरी के डर से घर के भीतर नहीं आने देते थे। वैसे आम जन घर के भीतर तक, यहाँ तक कि रसोई घर तक जा सकता था। तो जो बहुत ही एक, अब भिखारियों में भी एक अलग-अलग लेवल होता है, एक भिखारी बहुत ही गया गुजरा होता है, तो इस तरह के भिखारियों को लोग अपने घरों के अंदर नहीं आने देते थे, क्योंकि ऐसे लोग जो हैं वो लूट कर सकते थे, कुछ सामान चुरा सकते थे, इस वजह से ऐसे लोगों को घर के अंदर नहीं आने दिया जाता था। लेकिन जो थोड़े और भिखारी ठीक ठाक रहते थे वो आप घर के अंदर जाइए, रसोई में जाइए, अपने मन से चाय बनाइए, सामान आपका अपना जाइए बनाइए। वहाँ अगर आप नहीं जा सकते हैं तो वहाँ की औरतों से अगर आप बोलते हैं तो वो औरतें भी चाय बना के आपको बहुत अच्छे से दे देते हैं, आप पी सकते थे। तो इस तरीके से लोगों के अंदर जो है एक डर होता है अजनबियों को लेकर, वो भी नहीं था, क्योंकि इसका एक रीज़न ये था क्योंकि वहाँ हथियार कानून नहीं था, सभी के पास हथियार थे, आप कुछ गलत करोगे तो वो अपने हथियार का इस्तेमाल कर देंगे। तो इस वजह से लोगों के अंदर वो डर नहीं था कि हमको कोई यहाँ इतने रिहायशी इलाके में आकर लूटेगा या कुछ करेगा। तो ये सारी चीज़ें जब हमारे लेखक वहाँ पर यात्रा कर रहे थे तो वहाँ नहीं थी। प्रश्न संख्या छः है, लेखक परित्यक्त किले के पास दूसरी बार कितने दिनों बाद पहुंचा तथा उसके साथ क्या हुआ? तो अब यहाँ पर पहली बार तो वो भिखमंगे के रूप में यात्रा कर रहे थे, अब उन्होंने क्या पूछा है, दूसरी बार। लेखक परित्यक्त किले के पास दूसरी बार कितने दिनों के बाद पहुंचा था और उसके साथ क्या हुआ था? तो अब ये आपको बताना, देखिए लेखक पांच साल बाद फिर उसी किले के पास पहुंचा था। तो पहली बार उन्होंने जब, ये चीज़ आपको चैप्टर में भी मेंशन है और मैंने आपको डिटेल explanation के दौरान समझाया भी है कि जब उन्होंने पहली बार यात्रा करी थी तो वो भिखमंगी के रूप में थी, दूसरी बार उन्होंने एक सभ्य व्यक्ति के रूप में यात्रा करी थी और वो पहली यात्रा के पाँच साल बाद की गई यात्रा थी।
लेकिन इस बार वह भिखमंगे के वेश में नहीं अपितु भद्र पुरुष के वेश में थे, फिर भी उसे रहने का स्थान नहीं मिला। तो पहली बार जब वो भिखमंगे के वेश में थे तो उन्हें रहने का स्थान मिल रहा था, लेकिन दूसरी बार जब वो एक भद्र यानी कि अच्छे पुरुष के रूप में थे तो उन्हें रहने की जगह नहीं मिली थी। तो ये एक फर्क देखने को इनको मिला था वो पाँच साल बाद जब वो उस परित्यक्त किले के पास पहुंचे थे। प्रश्न संख्या सात, सुमति कौन थे? तो सुमति उनके गाइड का काम कर रहे थे, लेकिन वो साथ क्या थे? सुमति लेखक का सहयात्री तथा एक मंगोल बौद्ध भिक्षु था। तो ध्यान रखिए क्या दिया, ये ध्यान रखना होगा आपको, मंगोल बौद्ध भिक्षु, क्योंकि अब इन्होंने मंगोल क्यों कहा, उसका चेहरा एकदम लाल था, ठीक है। वह लेखक को यात्रा के दौरान मिला था और उसका नाम लोब्स डरो शेख था, ठीक है। तो नाम क्या था, सुमति कहा जा रहा था, लेकिन नाम उनका लोब्स शेख था। हम्म, तो ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। प्रश्न संख्या आठ है, लडकोर मार्ग में लेखक अपने साथियों को क्यों पिछड़ गया था? अब लडकोर में क्यों पिछड़ गया था, याद आया ना, ये वही है जब उनका घोड़ा स्लो था और रास्ता वो भटक गए थे, है ना, ये वही चीज है। तो देखिए लटकोर मार्ग में लेखक को एक जगह दो रास्ते मिले। अब जो है ना, अब कहते हैं ना, एक रास्ता ऐसे सीधा जा रहा है और एक रास्ता ऐसे मुड़ गया, तो दो रास्ते मिले, एक बाएं और दूसरा दाएं जा रहा था। तो एक बाएं जा रहा था, एक दाएं जा रहा था। लेखक ने बाएं का रास्ता ले लिया। पूछने पर पता चला कि लडगोर का रास्ता दाहिने वाला था। डेढ़ दो मील वापस लौटकर दाहिने वाला रास्ता लेने और सुस्त सुस्त घोड़े ने लेखक को साथियों के पीछे कर दिया। तो समझ में आया क्या हुआ कि भाई उनके साथी और वो लोग सब लोग साथ साथ चल रहे थे, लेकिन अब थोड़ा सा वो आगे, उनका इनका घोड़ा सुस्त था तो बाकी साथियों के घोड़े आगे चले गए, ये थोड़ा पीछे रह गए। अब पीछे रहने के कारण एक जगह ऐसा आया कि एक दाएं था एक बाएं था। अब इनको पता नहीं था और इनके साथी आगे निकल चुके थे। तो इस कंडीशन में जिनको जाना दाएं था लेकिन इन्होंने बाएं का रास्ता ले लिया। अब बाएं रास्ते में आगे जाकर उनको पता चला तो उन्हें था कि वो दाहिना रास्ता उन्हें लेना था, ठीक है, राइट साइड वाला लेना था। तो फिर वापस आए। अब उस रास्ते पे बाएं वाले रास्ते यानी कि लेफ्ट साइड में जो टर्न किया था वहाँ पे वो करीबन डेढ़ मील चल गए थे। फिर वो डेढ़ मील उनको वापस आना और दाएं जाना, ये सारे काम में वो बहुत ही स्लो पीछे रह गए थे अपने साथियों से, ठीक है। प्रश्न संख्या नौ है, तिब्बत में डांडे की ऊंचाई कितनी थी? डांडा डांडे एक जगह था ना, उसकी ऊंचाई कितनी थी? देखिए तिब्बतियन डांडे की ऊंचाई सोलह सत्रह हजार फीट थी। कितना? सोलह से सत्रह हजार, एग्जैक्ट नहीं बताया गया, सोलह सत्रह हजार फीट थी। डांडे तिब्बत में सबसे खतरे की जगह थी। इतन, इनकी इतनी ऊंचाई होने के कारण इसके दोनों तरफ मीलों तक कोई गांव नहीं है, क्योंकि वो बहुत हाइट पे है, माइनस में टेम्परेचर रहता है, ऑक्सीजन लेवल कम रहती है, इसलिए वहाँ पर ज़्यादा रिहायशी इलाके नहीं हैं, इसलिए वो खतरे का भी जगह है। क्योंकि जब रिहायशी इलाका नहीं है तो जैसे कि मैंने बताया कि वहाँ पर लूटपाट ज़्यादा होगी, वहाँ पर लुटेरे रहेंगे, तो इसलिए वो खतरे की जगह कहा गया है।
नेक्स्ट आते हैं प्रश्न संख्या दस, तिब्बतियों का देवता स्थल कहाँ था? कहाँ था? टिडरी समाधिगिरी था ना। तो देखिए क्या है, डांडे में, डांडे की जगह थी। तिब्बतियों का देवस्थान डांडे के सर्वोच्च शिखर पर था, जो पत्थरों के ढेर, जानवरों की सींगों और रंग बिरंगे कपड़े की झंडियों से सजाया गया था। तो डांडे में वो एक जो ऊंचा स्थान था उसे पूरा सजाया गया था, वो स्थान इनके देव स्थल के रूप में माना जाता है। तो इस तरीके से हमने ये हमारा जो सेकंड चैप्टर था ल्हासा की ओर, इसका हमने प्रैक्टिस पेपर आपको सॉल्व करा दिया। तो एक तरीके से हमने ये पूरा पेपर आपको अच्छे, मतलब पूरा चैप्टर अच्छे से पढ़ा दिया है, लेकिन अभी भी इसके जो एग्ज़ाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस हैं वो बाकी हैं, तो वो मैं अभी नहीं कराऊंगी। जब हम अपनी पूरा सिलेबस जो है एक्सप्लेनेशन ख़त्म कर लेंगे, तो एग्ज़ाम जब हमारे नज़दीक आने लगेंगे तो उस दौरान हम आपको ये सारे जो हैं क्या कहते हैं एग्ज़ाम ओरिएंटेड क्वेश्चन मैं ये सब कराऊंगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें देखने के लिए आपको जुड़े रहना पड़ेगा definitesuccess की पाठशाला पर। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपको मिल रही हैं ऑनलाइन क्लासेस हैं, लाइव क्लासेस हैं, आपके डेली प्रैक्टिस पेपर्स आपको दिए जा रहे हैं, उनके सोल्यूशन वीडियोस आपको दिए जा रहे हैं, स्टडी मटेरियल्स हैं आपके लिए, हैंड रिटन नोट्स हैं, बहुत सारी चीज़ें प्रोवाइड कराई जा रही हैं। और हाँ, इन नोट्स के लिए आप जो है आ, हमारे टेलीग्राम चैनल पे जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। कोई भी क्वेरी है तो आपके पास आपको फ़ोन नंबर और आपके पास व्हाट्सएप नंबर ऑलरेडी अवेलेबल है, इस पे आप क्वेरीज कर सकते हैं। लेकिन साथ ही साथ आपको इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर भी करना होगा, क्योंकि तभी हम आगे बढ़ पाएंगे ना, और हमारी फैमिली धीरे धीरे बड़ी होती जाएगी। तो मिलेंगे अब हम अपने नेक्स्ट चैप्टर के साथ में, जो है उपभोक्तावाद की संस्कृति। ये एक निबंध है, बहुत अच्छे से इसको समझेंगे क्योंकि ये थोड़ा सा उलझा हुआ आपको ज़रूर लगेगा, लेकिन हम समझाएंगे तो हर एक चीज़ आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में। Thank you for watching, bye bye.